LOTUS AYURVEDA INDIA में आपका स्वागत है। मैं हूं UtpalChaudhary। आज हम बात करेंगे डिलीवरी के बाद महिलाएं भूल कर भी ना करें ये गलतियां, हो सकता है भारी नुकसान। तो वो कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी है वो मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा, चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। डिलीवरी चाहे नॉर्मल हो या सिजेरियन, दोनों ही बहुत ज़्यादा कष्टकारी होती हैं। डिलीवरी के बाद महिलाओं के लिए चलना फिरना भी मुश्किल हो जाता है। उन्हें अपने इस पोजीशन से पूरी तरह रिकवरी में ही करीब 50 से 60 दिन का समय लगता है। यही नहीं, डिलीवरी के बाद महिला पूरी तरह से बेड रेस्ट पर होती है। हालांकि उसी स्थिति में उन्हें अपने नवजात शिशु की केयर भी करनी पड़ती है। उसे ब्रेस्ट फीड कराने से लेकर उसके हर छोटे बड़े काम करने पड़ते हैं। ऐसे में अगर महिलाएं अपना ध्यान ना रखें तो उनकी रिकवरी में और भी समय लग सकता है। इसलिए जरूरी है कि डिलीवरी के बाद महिलाएं अपनी हेल्थ का पूरा ध्यान रखें। अक्सर महिलाएं डिलीवरी के बाद कुछ छोटी छोटी गलतियां कर बैठती हैं जो उन्हें लंबे समय तक परेशान कर सकता है। आजकल ज़्यादा घरों में न्यूक्लियर फैमिली का ट्रेंड चल चुका है। यही कारण है कि महिलाएं डिलीवरी के बाद अपनी और अपने नवजात शिशु की केयर खुद ही करनी पड़ती है। ऐसे में कई बार वे भारी सामान जैसे भरी हुई पानी की बाल्टी, धुले हुए कपड़े या वॉशिंग मशीन से एक साथ कपड़ा निकालना वगैरह वगैरह करके आज खुद उठा लेती हैं। इस तरह का भारी सामान उठाने पर पेट में काफ़ी प्रेशर पड़ता है। ऐसा होने पर पेट में दर्द या चलने फिरने में दिक्कत हो सकती है। इसलिए किसी भी तरह का भारी सामान उठाने से बचें। नॉर्मल डिलीवरी हो या सिजेरियन, दोनों ही कंडीशन में कुछ दिनों के लिए महिलाओं को सीढ़ी से आना जाना बंद कर देना चाहिए। अगर दिन में महज एक बार चढ़ना हो तो उसे मैनेज किया जा सकता है, लेकिन बार बार सीढ़ी का इस्तेमाल करना सही नहीं होता है। इससे अगर आपका ऑपरेशन हुआ है, सिजेरियन हुआ है, तो इससे स्टिच खुल सकते हैं और तकलीफ बढ़ सकती है।
आमतौर पर हमारे यहाँ बच्चे की जिम्मेदारी सिर्फ माँ लेती है, लेकिन समय में काफ़ी बदलाव आया है और पुरुषों ने भी कुछ हद तक इसे अपनी जिम्मेदारी माना है। लेकिन आज भी ऐसा महिलाएं कम नहीं हैं जो बच्चे के जन्म के तुरंत बाद से उसकी पूरी केयर अकेले करती हैं। डिलीवरी के तुरंत बाद आप खुद पर काम का बोझ ना डालें, इसके बजाय घर के अन्य सदस्यों के साथ बच्चे की जिम्मेदारी को शेयर करें। इससे आपको आराम करने का समय मिलेगा और रिकवरी में भी मदद मिलेगी। सपोज आपका कोई रिलेटिव नहीं है साथ में, तो आप कोई सर्वेंट रख सकते हैं। सर्वेंट ऐसा भी रखें जो आपकी बात सुने। अक्सर ये कहते सुना जाता है कि बच्चे रात भर जागते हैं, उनके साथ उनकी माँ को भी जागना पड़ता है। अगर डिलीवरी के तुरंत बाद आप कंप्लीट रेस्ट नहीं लेंगी तो इससे आपकी रिकवरी धीमी हो जाएगी। इस तरह की पोजीशन की वजह से आप चिड़चिड़ेपन से भर सकते हैं। तेजी से रिकवरी के लिए ज़रूरी है कि अच्छी तरह से आराम करें। अगर बच्चे का पेट भरा हुआ है फिर भी वह रात को नहीं सो रहा है तो आप घर के किसी अन्य सदस्य से कहें कि वह बच्चे की देखरेख करे ताकि आप आराम कर सकें। इसके अलावा जब भी बच्चा सोए आप भी उसके साथ सो जाएं। डिलीवरी के बाद हाइजीन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपने इस दौरान जरा भी लापरवाही की तो संक्रमण का खतरा हो सकता है। खासकर नॉर्मल डिलीवरी वाली महिलाओं को अपनी वजाइनल हेल्थ का जरूर ध्यान रखना चाहिए। इसके लिए आप रेगुलर पैंटी चेंज करें। दिन में कम से कम 3 बार आप पैंटी चेंज करें। इससे आपको कोई भी संक्रमण होने का खतरा नहीं रहेगा। जितनी बार यूरिन पास करें उतनी बार अपने गुप्तांग को यानी योनि को पानी से आप साफ करें और कम से कम 40 दिनों तक सेक्सुअल रिलेशन से, 40 से 60 दिनों तक सेक्सुअल रिलेशन से आप दूर रहें। आप 2 महीने समझें, 2 महीने तक अपने हस्बैंड से कोई भी सेक्सुअल रिलेशन नहीं बनाना है। 2 महीने बाद अगर आप रिलीफ फील करते हैं, आप ऐसा फील करते हैं अभी आप परफेक्ट हैं, तब आप सेक्सुअल रिलेशन आप बना सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। धन्यवाद।